विश्व हिंदू सेना के अध्यक्ष Arun Pathak ने एक बार फिर सोशल मीडिया पर विवादित बयान पेश किया है। 25 अगस्त यानी कि कल Arun Pathak ने ट्वीटर पर एक विवादित बयान पेश कर दिया। Arun Pathak ने ट्वीटर पर Tweet करके केंद्रीय मंत्री नारायण राणे का सिर कलम करने वाले को 51 लाख का इनाम घोषित कर दिया। Arun Pathak ने कल Tweet किया कि जिस पॉकेट मार को बाला साहेब शिवसैनिक बनाए उसे मुख्यमंत्री भी बनाए, उसने घटिया काम किया, सस्ती लोकप्रियता पाने के लिए बाला साहेब के बेटे पर आक्रमण किया, ऐसे आदमी का सर कलम कर देना चाहिए और ये जो करेगा उसे मैं 51 लाख रुपए दूंगा। इस मामले पर Varanasi में BJP के कार्यकर्ताओं ने प्रतिक्रिया पेश की है। इस मामले पर BJP कार्यकर्ता तुलसी सुब्रमण्यम जोशी ने कहा कि नारायण राणे केंद्रीय मंत्री हैं और उनके सामने Arun Pathak की कोई औकात नहीं है। राष्ट्रीय नेता के खिलाफ कोई ऐसा बोलता है तो प्रशासन को उस पर कार्यवाही करते हुए जेल में बंद कर देना चाहिए।
Arun Pathak की क्या औकात है। नारायण राणे बाला साहब ठाकरे के साथ काम कर रहे थे और बाला साहेब ठाकरे के समय चीफ मिनिस्टर थे उत्तर प्रदेश, बम्बई में, Maharashtra के। अभी वो केंद्रीय मंत्री है और केंद्रीय मंत्री और राष्ट्रीय नेता के खिलाफ ऐसा कोई बोल रहा है तो प्रशासन को उसके खिलाफ कार्रवाई करना चाहिए, तुरंत उसको जेल में बंद करना चाहिए और आपराधिक कार्रवाई के तहत उसको गिरफ्तार करके सजा देना चाहिए। यही मेरा कहना है। Arun Pathak की कोई औकात नहीं नारायण राणे के सामने, उसके चरण की धूल के बराबर भी नहीं है। तो क्या बात करेंगे? अगर बनारस की जनता चाहे तो दौड़ा दौड़ा के मारेगी, कहीं पता नहीं चलेगा।
वहीं BJP के एक और दूसरे कार्यकर्ता जितेंद्र कुमार यादव ने कहा कि नारायण राणे ने बाला साहेब को तो कुछ नहीं कहा है, उन्होंने तो उद्धव ठाकरे को कहा है।
Arun Pathak की तरफ से जो बयान हुआ है काफ़ी निंदनीय है। जो उन्होंने अपने वक्तव्य में कहा है कि बालाजी को कहा राणे साहब ने, लेकिन राणे साहब ने बालाजी को तो कहा ही नहीं, उन्होंने तो उद्धव ठाकरे को कहा है। और चूंकि आप एक अपनी निजी संस्था बनाए हुए हैं, आपका क्या अस्तित्व है ये पब्लिक जानती है और हमारे केंद्रीय मंत्री के खिलाफ बोलने का आपका कोई दायित्व नहीं बनता। इस पे मैं उनको हार्दिक खेद करने का कहता हूँ। किसी को लोकतंत्र है, किसी को कुछ कहने पे बोला नहीं जा सकता। ये तो अपनी विवेक के ऊपर है कि हम क्या किसको क्या कह रहे हैं।
BJP के एक और कार्यकर्ता और नगर निगम पार्षद राजकुमार यादव ने कहा कि नारायण राणे जैसे कट्टरवाद नेता के सामने Arun Pathak का कोई अस्तित्व ही नहीं है।
जिस तरीके से Arun Pathak जी का बयान आया है कि नारायण राणे जी का सर कलम, ये बचकानी हरकत है। और Arun Pathak जी का कोई अस्तित्व ही नहीं है काशी में। कभी वो Shivsena में रहते हैं और कभी अब विश्व हिंदू कौन एक संगठन पार्टी बना लिए हैं। तो ऐसे लोगों का कोई अस्तित्व नहीं है। और नारायण राणे एक कद्दावर नेता हैं और उनके अगल बगल ये खड़े नहीं हो सकते।
पेश है News Bucket हिंदी मासिक पत्रिका। पढ़ें इस महीने की पूरी खबर विस्तार से हमारे News Bucket की मैगजीन में। हमारी ई मैगजीन को मुफ्त में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर। इसके अलावा रोज की ताज़ा खबरों के लिए हमारे YouTube channel को तुरंत सब्सक्राइब करें।